भाई देखिए, आप इतिहास लिखें, हम लोगों को कोई आपत्ति नहीं है। अगर वास्तव में वो शिवलिंग है, पढ़ाएं ना, हिस्ट्री में पढ़ाएं, उसको सिलेबस में लाएं, लेकिन आप जो है प्रॉपर एक कैसे है वो शिव का ही लिंग कैसे है या शिवलिंग कैसे है, इसकी प्रॉपर आपको सबूत देना पड़ेगा। नहीं देंगे तो क्वेश्चन उठना है, बिल्कुल क्वेश्चन उठेगा, हम लोग पक्का क्वेश्चन उठाएंगे। आज का जो सेशन है ना उसको आप देखते जाएं, आपको बहुत, बहुत सारे प्रश्नों का आपको उत्तर मिल जाएगा। तो ये आपने यहाँ पे एक चीज देख लिया। अच्छा, दूसरी बात अश्लीलता की होती है। यहाँ पे मैं सभी लोगों से कहूँगा कि आप लोग इसको कतई अश्लील न माने, क्योंकि भारत के एक बहुसंख्यक जो परंपरा है उसमें लोगों ने इसको स्थान लिया है और इसको माना है। आज की डेट में भले अश्लील हो, भले ही आज की डेट में हम अपने बाल बच्चों को किसी दूसरे से शादी नहीं करने देते हैं, पब्लिक जो है कई लोग हत्या कर देते हैं। आज लोग जो है सार्वजनिक स्थान पर हमारे यहाँ चुंबन प्रतिबंध है, चुंबन नहीं होता है, विदेशों में अलाउ है, हम विदेशों की संस्कृति को गाली गलौज देते हैं, लेकिन हमारे यहाँ इस चीज़ की पूजा हो। छोटे छोटे बच्चे जो हैं, बाल बच्चे जो हैं, उनको जो है ये पुरुष और स्त्री योनि जो है उनसे सरेआम हाथ से मल मल के लोग दूध ऊपर से डालते हैं, गिराते हैं, ये सारी चीज़ें होती। तो अब इस ये अश्लील नहीं माना जाता है, लेकिन दूसरी तरफ वहीं दूसरी तरफ जो है शादी विवाह या जो छूट होती है प्रैक्टिकल लाइफ में, वहाँ पे छूट पे दिक्कत आती है। तो हमारे यहाँ हर काम जो है इमेजरी टाइप से जो है अश्लील नहीं माना जाता है। काल्पनिक ख्याली जो पुलाव है उसमें कभी गलत नहीं माना जाता है। जैसे आप रामायण पढ़ते हैं तो इंद्र अहिल्या का वो कर देता है, रेप करता है, या उनमें जितनी भी अश्लीलताएं आती हैं धार्मिक रिलीजियस किताबों में, कोई ऋषि कैसे बच्चे पैदा कर देता है, वहाँ पे हम लोग जो हैं उसको भी बुरा नहीं मानते, यहाँ ऋषि मुनि है, ऋषि मुनि है। प्रैक्टिकल लाइफ में हर चीज़ खराब मानी जाती है। तो ये हम लोगों का एक दोहरा व्यवहार है। खैर आगे बढ़ते हैं। ये देखें, ये लिंग जो है इस तरह की आकृति आज हम लोगों को देखने को मिलती है। ये जो है आप देख पा रहे होंगे बेस, फिर से ध्यान दीजिएगा बेस पे, ये बेस है। क्या कालीबंगन में जो मिला है उसका बेस इस तरह से है? नहीं है। तो किस आधार पे उसको आपने शिवलिंग बना दिया? दूसरा चीज कि आप ये देखें ना, यहाँ पे स्पष्ट रूप से जब भी इसकी धुलाई होगी या ऊपर से लोग पानी गिराते हैं, दूध गिराते हैं, तो उसके निकासी के लिए यहाँ पे बना हुआ है, उसमें ऐसा कोई आकृति नहीं है। फिर भी उसको पता नहीं किस आधार पर उसको ठहराया गया या ठहराने की कोशिश की गई। किसी भी रैंडम स्टोन स्ट्रक्चर को दिखाकर बताना। ये देखिए एक दूसरा भी देख लीजिए, इसका भी बेस देख लीजिए, इसका भी बेस चौड़ा है ना। ये तरह तरह के मैं शिवलिंग इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि सभी लोगों को क्लियर हो जाए कि कालीबंगन में जो बताया गया या जिसको फिर से वहाँ पे शिवलिंग बताया गया, ऐसा नहीं होता है। ये मॉडर्न टाइप के जितने भी बनाए जा रहे हैं, कहीं पे आपको फेस दिख रहा है, किसी पे भी फेस दिख रहा है? नहीं दिख रहा है ना। तो किस आधार पे इसको ठहरा दिया गया कि यही लिंग जो है वहां पे भी मिला है और वज्रयान शाखा वाले जो बनाते थे वो भी इन्हीं का है, किस आधार पे ठहराया गया? तो अब यहाँ पे जो डिफरेंट इनके जो बुक्स हैं वो क्या-क्या कहते हैं उसके बारे में दिया गया है। जैसे आप देखें कि origin of the lingam has been described in the Hindu scripture of Shiva Purana. देख लीजिए, जब भी आप बात करेंगे ना कि भाई आप लोग कहाँ से इसको जानते हैं, तो पुराणों की बात आ जाएगी कि पुराणों से जानते हैं। और हम सब जानते हैं कि पुराण को कोई भी दुनिया का कोई भी बंदा जो है पुराण को ज़्यादा पुराना नहीं मानता है। बहुत लोग जो हैं, चूँकि हम जानते हैं कि जैनियों के ने भी पुराण लिख रखे हैं, तो जैनियों का पुराण थोड़ा पहले का माना जाता है। कुछ लोग बोल देते हैं कि लाटर गुप्ता काल का है, क्योंकि उस समय जैनी वगैरह होते थे। अच्छा, ये जो ब्राह्मणिकल पुराण है ये तो काफ़ी नए हैं। अब पिछला बार मैंने आप लोगों को दिखाया था जब भविष्य पुराण, जिसको लोग बोलते हैं कि वेदव्यास ने लिखा था, उसमें महारानी विक्टोरिया की चर्चा थी, अकबर का चर्चा था कि वो ब्राह्मण था, और जो है ये लॉर्ड मैकाले तक की चर्चा थी उसमें। हम्म, मैकाले तक की भी बात आ रही है। तो आप देखें कि ये सब पुराने तो नहीं है। ब्राह्मणिकल जो लिखे गए हैं इन लोगों ने इवन मैकाले के बाद लिखे हैं इन लोगों ने, तभी तो मैकाले की बात आ रही है ना उसमें, और महारानी विक्टोरिया की चर्चा आ रही है, अकबर की चर्चा आ रही है, इसका मतलब उसके भी बाद लिखे हैं। तो इन सब किताबों से आप लोग अगर खोजेंगे कि भाई जो शिव शिव का लिंग कितना पुराना है, तो कहाँ से पता चल पाएगा? बताएं आप, क्या आप इसकी गारंटी दे पाएंगे कि मोहनजोदाड़ो में लिंग पाया जाता था? किताब आपकी है अंग्रेजों के समय की, मुगलों के समय की, और आप कह दो उनके आधार पर, जब आप सम्राट अशोक के बारे में नहीं जानते थे, उनका सही इतिहास आप नहीं जानते थे, अंग्रेजों ना के अब गुप्त गुप्ता काल के आपको लिपि तक नहीं पता है, हुँ? आप लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में नहीं जानते थे, आप कुछ नहीं जानते थे इतिहास के बारे में, और आप लोग ये क्लेम करो कि आप लोग शिव का लिंग, शिवलिंग आप जानते थे, तो कौन बिलीव कर देगा फिर? और वो भी आप जो मन करे वही ठहरा दे रहे हो, जो मैच भी नहीं कर रहा है उस पे वज्रयान परंपरा के उसको भी लिंग बता दे रहे हो। तो झूठी बातें यहाँ से प्रतीत होती है। देखिए इनका रेफरेंस जो है शिव पुराण है, स्कंद पुराण होगा, यहाँ पे स्कंद पुराण होगा, लिंग पुराण होगा, यहाँ लिंग पुराण है। तो इन्हीं से जो शिव की शिवलिंग की बातें आती हैं। कोई भी ऐसा पुराना टेक्स्ट भी नहीं है जिसका ये लोग रेफरेंस दे सके कि उसमें भी शिवलिंग की चर्चा है। यानी कि ये उपनिषद में भी शिवलिंग की ये नहीं बता पाते हैं, वेदों में नहीं बता पाते हैं। वेदों में चर्चा भी आएगा ना तो निंदा की चर्चा आएगा कि शिश्न की, मतलब कि पेनिस की जो पूजा करता है उसको निंदा किया गया है, ऐसी चर्चा आएगी, शिवलिंग की चर्चा नहीं आएगी दोस्तों। पूरे वेद में कहीं पे भी शिव की चर्चा नहीं आएगी। अब कुछ लोग क्या कहते हैं कि नाम बदल देंगे, जैसा आप जानते ही हैं नाम बदलने की आदत है। अब दिखाना तो पड़ेगा ना कि शिव है उसमें, तो नाम बदल दो। कोई एक देवता है रुद्र, कह दो कि भाई अब रुद्र जो है उसी को हम लोग शिव कहते थे। मतलब आप जो है जब वेद लिखे तब उनका नाम जो है शिव हुआ कर, रुद्र हुआ करता था, और समय बीता तो आपने नाम भी बदल दिया। अरे आप कौन होते हैं भगवान का नाम बदलने वाले, ईश्वर का नाम बदलने वाले? जब आपके वेद में अगर आप कह रहे हो कि रुद्र को ही आप शिव कहते थे, तो उसमें भी तो है नहीं, लिंग की चर्चा उसमें भी तो नहीं है।
उसमें भी अलग बात है। अब कहोगे कि महामृत्युंजय जाप है, अरे भाई उसमें मंत्र है, मंत्र है। आप उसको जोड़ के तोड़ के किसी से जोड़ लो ना कि उस पे हम ये मंत्र पढ़ दोगे तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। मेन जो पॉइंट है कि शिवलिंग उसमें है ही नहीं, शिवलिंग की चर्चा नहीं है इनकी उसमें कि उसकी पूजा करना है, ये करना है। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को और सबूत दिखाता हूँ, यहाँ सारी चीजें क्लियर होंगी। अच्छा, इसके अलावा कुछ और इन लोगों ने क्लेम है। जब कालीबंगन की खुदाई हो रही थी तो वहां पे शिवलिंग का इन्होंने खूब हल्ला किया कि भाई मिल गया मिल गया। ये देखें, एक इस तरह का एक स्टोन दिखाया गया, ये स्टोन दिखा के बताने का प्रयास किया गया कि भाई जो है वहाँ पे एक और शिवलिंग मिल गया है। देखें यहाँ पे किसी ने ये हल्ला कर दिया। ट्विटर फेसबुक तो इनका सबसे वो माध्यम है दिखाने का। यहाँ पे ये क्या लिख रहे हैं कि 5000 इयर्स ओल्ड शिवलिंगा एट हड़प्पा, ये इन्होंने इस तरह का फोटो डाल डाल के दिखाया। अब बता दीजिए कि क्या ये शिवलिंग है? शिवलिंग का इनका जो सबूत है वो पुराणों से आता है। शिवलिंग का पूरा का पूरा सबूत जो कि आप देख ही चुके हैं कि देवनागरी लिपि में लिखा हुआ है और मुस्लिम और अंग्रेजों के कालखंड में लिखा हुआ है। तो उस समय जो लिखा हुआ है उसके अनुसार वो एक स्त्री और पुरुष का सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है। तो यहाँ पे ये जो पत्थर की आकृति है, क्या आपको ये किसी स्त्री और पुरुष का सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन लग रही है? इसको भी शिवलिंग बता दिया गया। खैर, और इस तरह के ढेरों सारे आपको आकृति मिली है। जब खुदाई हुई ना तो पत्थर है ना, पत्थर तो गोल गोल, पिलर भी होता है गोल गोल, ऊपर से थोड़ा सा घिस दो, पिलर जो होता है बहुत जगह इस तरह की चीजें उपयोग होती हैं। तो ये देखें इस तरह के ढेर सारे मिले हैं। अब पहला वाला ये जो राइट लेफ्ट साइड का है, इसको आप देखेंगे ना तो ये, ये एक थोड़ा बड़ा सा है। आ, इसके साइड वाले ये जो देखिए आप छोटे-छोटे यहाँ पे मिले हैं, इन्हीं छोटे-छोटे को उठा के मैंने राइट साइड में लगा दिया है जो थोड़ा बड़ा दिख रहा होगा। तो ये बहुत छोटे-छोटे हैं, मतलब आप समझे कि 1 इंच 2 इंच इतने छोटे-छोटे पत्थर हैं, इनको भी दिखा के ये लोग क्या प्रचारित कर देते हैं कि ये भी शिवलिंग है। मतलब ये हालत हो गई है हम लोगों की कि अ, जब सबूत नहीं मिलता ना तो कुछ भी पत्थर हो, स्टोन हो, अरे भाई आप सबूत क्या होता है जब वहाँ पे कुछ लिखित प्रमाण मिले, जैसे वहाँ पे सील मिलती है इंडस वैली सिविलाइजेशन में, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में जब सील मिलती है तो उस पे ऊपर कुछ लिखा होता है, कुछ धम चक्का बना होगा वहाँ पे, कुछ जो है वो बना होगा, उम, अ, वहाँ पे, अ, मछली टाइप की आकृति बनी होगी, कुछ कुछ लिखा गया होगा। तो उससे ये पता चलता है कि भाई ये जो है ना ये, अ, कुछ एक रिप्रेजेंटेशन है, मतलब ये, ये कुछ रिप्रेजेंटेशन है, इसके साथ कुछ लिखा गया है, हम लोग भले, भले न पढ़ पा रहे हों, लेकिन अगर ये सब शिवलिंग है तो कहीं तो लिखा होता ना कि ये शिवलिंग है। आपने, मैंने आप लोगों को दिखाया है कई बार कि जितनी सील मिली है वहां पे घोड़े की और भी तरह तरह, नहीं घोड़े की तो नहीं मिली है, हाथी की मिली है, और भी तरह तरह के जीव जंतु के, और सब पे कुछ कुछ लिखा हुआ है। तो हम लोग नहीं पढ़ पाए हैं, लेकिन यहाँ पे कहीं पे लिखा हुआ मिल गया है क्या कि ये शिवलिंग है, कि हम लोग भी मान ले ये शिवलिंग है।
अगर लिखा हुआ मिला है तो भाई आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट हम लोगों को साबित करे, बता दे, हम लोग भी मान लेंगे, हम क्वेश्चन उठाना बंद कर देंगे ना जब हमें सबूत मिल जाएगा तो। और नहीं मिलेगा तो क्वेश्चन तो उठता है, बनता है क्वेश्चन। फर्जी चीज आप लोग रिप्रेजेंट कर रहे हो फिर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो है इतिहास का गड़बड़ झाला किया जाता है। अब देखिए ये भी मिला है, आप जब म्यूजियम में जाएंगे ये भी मिला है। अब वो जो पत्थर एक लेटा हुआ सा है उसको सीधे खड़ा कर दो, यहाँ पे फेविकॉल वगैरह लगा के खड़ा कर दो, कह दो ये भी शिवलिंग है। करना क्या है, पत्थर ही तो चाहिए ना, थोड़ा सा गोल होना चाहिए, गोल होगा तो खड़ा कर दो, वो भी शिवलिंग ही तो हो जाएगा ना, है? तो और भी मिला है, ये देखिए खोखले पत्थर इस तरह के मिले हैं, इनका बस चले तो सब शिवलिंग है। अरे इस तरह के मिले हैं क्योंकि इस तरह की वहां पे वो हुआ है ना, वहां पे खुदाई हुई है, वहां पे घर बने हैं, पत्थर की चीजें बने हैं। अब ये सब शिवलिंग है, जो जो गोल गोल दिख जाए सिलिंड्रिकल, ये सब शिवलिंग ही हो जाएगा, बताएं। तो ये जो है ना, इन लोगों ने इस तरह की चीजें की हैं। अच्छा, एक किताब है अर्ली इंडियंस, टोनी जोसेफ हैं, ये भी थोड़ा सा इसके बारे में लिखे हैं कि भाई जो खुदाई वगैरह हुई है उन्होंने वेरियस रिसर्च पेपर के माध्यम से भी दिया है। तो थोड़ा सा इनका भी एक दो पॉइंट मैं दिखा देता हूँ, इन लोगों की क्या राय है। डिफरेंट रिसर्च पेपर्स जो हैं वहाँ पे जो लोग ये लिंग प्रचारित कर रहे हैं उसकी क्या कहानी है। टोनी जोसेफ का क्या कहना है कि दरअसल एक प्रसंग में ऋग्वेद के सिद्धांतों और हड़प्पा के रीति रिवाजों के बीच की विषमता खासी चौंकाने वाली है। ये कह रहे हैं कि ऋग्वेद में एक ऐसा भी प्रसंग आता है जो ठीक हड़प्पा और के जो रीति रिवाज है उसे ठीक उल्टा है। क्या कहते हैं ये कि ऋग्वेद शिश्न देव, शिश्न मतलब समझ रहे हैं ना, पेनिस जो होता है, लिंग होता है, लिंग देवता या लिंग उपासक की निंदा करता है। ये कह रहे हैं कि ऋग्वेद जो है वो लिंग, जो लिंग पूजक हैं या उनकी निंदा करता है। निंदा मतलब तो आप समझ रहे होंगे क्या होता है, जबकि हड़प्पा के शिल्प किसी किसी के भी मन में इस बात को लेकर संदेह की गुंजाइश नहीं छोड़ते कि लिंग पूजा उनके सांस्कृतिक खजाने का हिस्सा था। अब इन लोगों का क्या मानना है कि वहां पे लिंग जो है ना, लिंग थी, उनके सांस्कृतिक खजाने में लिंग थी, ये लोग ये बात मानते हैं। लेकिन इनका क्या कहना है कि जो ये है ऋग्वेद है या जो ब्राह्मणिकल सिस्टम है उसका ऋग्वेद से कुछ लेना देना नहीं है। मतलब वहां पे और भी इसका इसका मतलब ये नहीं है कि <laughs> ये सारे शिवलिंग है। यहाँ पे ये कह रहे हैं कि वहां पे लिंग की प्रधानता इसलिए है क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी चित्र मिले हैं जो नंगे थे, उनका लिंग साफ साफ दिख रहा था, उसकी चर्चा करेंगे हम लोग आगे। तो ये बोलते हैं टोनी जोसेफ कि ऐसा पता चलता है कि वहां पे लिंग जो है ना, लिंग या नंगेपन जो है या आजीवक की जो परंपरा है, इस तरह की चीजें जो हैं, ऐसा लगता है कि हड़प्पा में थी, लेकिन ब्राह्मणिकल सिस्टम जो ऋग्वेद को सबसे पुराना मानता है उसका तो लिंग को वो निंदा करता है। ठीक उल्टा है, दोनों का लेना देना ही नहीं है हड़प्पा संस्कृति का ब्राह्मणिकल सिस्टम से। यहाँ पे वो ये चीज कहना चाह रहे हैं। तो ये आगे क्या लिखते हैं कि पुरातत्वविद आर एस बिष्ट, देखिए आर एस बिष्ट कौन है, तो आर एस बिष्ट एक ब्राह्मण हैं जो ये बात मानते हैं कि हम लोग यहीं के हैं, ये अपने को विदेशी नहीं बताते हैं, वो हैं, और ये पुरातत्वविद हैं। अब ये क्या कह रहे हैं, इनका भी थोड़ा सा इन्हीं की बात से उन्होंने दिखाया है कि इनका क्या मानना है, थोड़ा सा आप समझ लीजिए। तो ये क्या कहते हैं कि ने हिंदुस्तान में धौलवीरा के दृश्यात्मक रूप से सबसे ज्यादा अद्भुत स्थल की खुदाई की थी। वे कहते हैं कि इस बात के स्पष्ट साक्ष्य मौजूद हैं कि सभ्यता के पतन के बाद लैंगिक प्रतीकों और मूर्तियों को धौलवीरा और अन्य स्थलों पर जानबूझकर नष्ट कर दिया गया था। ये बोल रहे हैं कि एक साफ-साफ पता चल रहा है कि जितने भी वहाँ के लैंगिक, मतलब जिनका लिंग का प्रतीक था और जो मूर्तियों को धौलवीरा और अन्य स्थलों पर उनको नष्ट किया गया था, लिंग जहां-जहां दिख रहा था उनको नष्ट किया गया है, किसी ने जानबूझ के किया है ये काम। और क्या कह रहे हैं कि ऋग्वेद सेवन, सेवेंथ मंडल 21 सूक्त और उसका 5 मंत्र में इस संदर्भ में कहा गया है कि शिश्नदेव हमारी पवित्र उपासना के निकट न आने पाए। तो ये ये कह रहे हैं कि ऋग्वेद में एक जगह ये चर्चा आती है कि भाई जो, जो शिश्नदेव हैं, मतलब जो लिंग की पूजा करते हैं, वो सब जो है हम लोगों के जगह पे आने नहीं चाहिए, उनको दूर भगाना है, ठीक है ना। ये इनका मतलब ये दिखाया गया है कि इन लोगों का इनसे बनती नहीं थी। अब इसका इन लोगों ने यहाँ पे जोड़ने की कोशिश की है। मैं आप लोगों को एक साफ-साफ क्लियर बता देता हूँ दोस्तों, टोनी जोसेफ हो या जितने भी पुरातत्वविद हों, इन सब में से ज़्यादातर लोगों ने ऋग्वेद को जानबूझ के पुराना दिखाने की कोशिश में कि लोग मानते हैं पुराना, तो ये लोग भी पुराना दिखा के हड़प्पा से जोड़ने की कोशिश करते हैं। लेकिन सच्चाई मैं आप लोगों को बताता हूं कि इसको जब शिफ्ट कीजिए टाइम ड्यूरेशन, ये क्या गलती करते हैं, जैसे टाइम ड्यूरेशन शिफ्ट कीजिए, आपने सुना होगा वेदांती, ये वेदांती क्या होते हैं, वेद जोड़ अंत, जो वेदों का अंत के बाद आए या वेदों को खत्म करने आए, वेदांती, वेद जोड़ अंत। तो वेदांतियों की डिबेट जो है वो वेद वालों से होती थी, वैदिकों से, इन दोनों में मारामारी थी। और ये टाइम ड्यूरेशन कब का है, नाइन्थ सेंचुरी का। तो अब यहाँ पे देखें वेदों का पहली बार भाष्य कौन करता है, चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में कौन कर रहा है, महिधर उवट सायण। और महिधर उवट सायण चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में, अब वेदांती कब से आ गए हैं, नाइन्थ सेंचुरी में। तो नाइन्थ सेंचुरी में आ गया है जो चीज, चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में पहली बार महिधर उवट सायण जब वेदों का भाष्य कर रहे हैं, तो यहाँ पे दोनों के बीच में टकराहट हो रही है।
वेदांती जो वेद जोड़ अंत, जो वेदों को कहता है कि यज्ञ मत करो, वो नीचे है। वेदांती, आप उपनिषद पढ़ेंगे तो वहां पे साफ-साफ इसका जिक्र आता है कि भाई वेद तो नीचे है, वेदांतियों का ही गीता है, गीता में भी वेद को नीचा दिखाया गया है, कहा गया है कि उससे ऊपर उठो, उसकी निंदा करता है साफ-साफ। इन दोनों की जो टकराहट है, इस टकराहट के कारण ये एक दूसरे की निंदा करते हैं, वो चीज यहाँ पे आ गई है। और चूंकि वेदांतियों का पहला जो वेदांती था वो शंकराचार्य था, शैव मत का था, जिसके, जिसने शिवलिंग की, उसके जहां जहां शैव मत है वो सब लिंग की पूजा करते हैं, शिव की लिंग की पूजा करते हैं, सब जगह शिवलिंग बैठाए पड़े हैं, सारे Buddha की चीजों पर लिंग बना बना के कब्जा किए पड़े हुए हैं। तो उन इन दोनों की टकराहट थी दोस्तों। इस चीज को कीजिएगा। मैं बार बार जब क्वेश्चन उठाता हूं और टाइम ड्यूरेशन जो इन्होंने गलत किया है और उस टाइम ड्यूरेशन को जब फिट कीजिएगा तब आपको पता चलेगा कि कहाँ पे टकराहट है, कहाँ पे ये लोग जानबूझ के फिट करने की कोशिश करते हैं। तो अब यहाँ पे आप साफ-साफ देख रहे हैं कि ये जो ऋग्वेद का ये जो चर्चा आया है, ये, ये तब आया है जब शैव मार्ग उफान पे आ गया था। और आपने सुना होगा कि शैव मार्ग और मंडन मिश्र जो है, इन दोनों में ये वेदांती था और उसको कहा गया कि ये वेद वाला था, इन दोनों में टकराहट की ये लोग चर्चा करते कि इन दोनों में शस्त्रार्थ हुआ था, वो वेद को मानने वाला था और ये जो है उपनिषद को मानने वाला था, वेदांती था ये, इन दोनों में टकराहट। तो इन दोनों की फाइट के कारण ये बात कही गई है। इसका इन्होंने उठा के ये दिखाने की कोशिश की कि ऋग्वेद अगर, अगर ऋग्वेद पुराना है, अगर ऋग्वेद पुराना है और हड़प्पा में अगर लिंग मिले हैं तो भी दोनों का एक दूसरे का एंटी है, ये, ये यहाँ पे ये कहना चाहते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। तो ये, ये कहते हैं कि इससे पता चलता है कि इन दोनों में शत्रुता थी। अब ये दो एक ऐसे स्तंभ दिखाते हैं, दो ये पिलर दिखाते हैं। भैया ये पिलर है, पिलर को आपने किल देखा है ना, कांटी देखी है ना, कांटी किल को जब आप ठोकते हैं किसी चीज में तो उसका जो सिरा होता है, जो चीज ठोकते हैं वो कैसा बनाते हैं, नुकीला होता है ना, तभी तो आप फिट करेंगे ना, नुकीला होगा तो। अच्छा, ऊपर भी अगर कोई चीज है, ऊपर का कोई स्ट्रक्चर है, उसको किसी पिलर के ऊपर फिट करना है तो उसका सिरा नुकीला आप बनाएंगे ताकि वो उसमें फिट हो सके। अगर फिट करना चाहते हैं तो ऊपर से उसके ऊपर रखना चाहते हैं, उसी से जुड़ा हुआ बनाना चाहते हैं तब फ्लैट होगा। तो ये दोनों पिलर टाइप के दिख रहे हैं, लेकिन इसको इन लोगों ने क्या दिखाने की कोशिश की है कि ये दोनों भी लिंग टाइप के हैं। ये दिखाने के लिए कि वो लिंग पूजक जगह थी या लिंग की ये चीजें थी इंडस वैली सिविलाइजेशन को। तो देखिए इसको ये लिखते हैं, क्या लिख रहे हैं नीचे पढ़ लीजिए आप खुद ही। धौ धौलवीरा में निर्वलंब फ्री स्टैंडिंग खड़े हुए लिंगाकार स्तंभ। आपको कहीं से लिंग दिख रहा है? नहीं दिख रहा है ना, फिर भी इसको लिंगाकार स्तंभ बताया जा रहा है दोस्त। लिंग नहीं है, स्तंभ है, फिर भी लिंगाकार, क्योंकि हमारे जितने भी लोग हैं वो लोगों के पास दो ही तीन चीज पता है, ऋग्वेद पुराना है, ब्राह्मण पुराने हैं, वो माइग्रेशन करके आए हैं, अब उन्हीं में सब चीज घुसेड़ के दिखाते रहना है।
कभी सोच ही नहीं पाते हैं कि यार ये पिलर है, लिंग किस हिसाब से है, इतना बड़ा लिंग होगा, पिलर टाइप का, लिंगनुमा स्तंभ। हर चीज को लिंग से, वो याद है ना, एक पुरुष है लिंगम पुरुष, किसी भी स्ट्रक्चर को देख लेगा तो लिंगम लिंगम करने लगेगा। तो ये लिंगम पुरुष जो है हम लोग को ठहराने की आदत है। खैर आगे देखें ये क्या लिखते हैं। आर एस वही बिष्ट हैं, ये आर एस बिष्ट हैं, ब्राह्मण है, तो इनको ठहराना था ना, इन्हीं का दिया हुआ सारा चीज है लिंगम पुरुष। क्या लिखते हैं कि उत्खनन अपनी रिपोर्ट में लिखते हैं कि उत्खनन से निर्वलम फ्री स्टैंडिंग खड़े हुए लिंगाकार स्तंभों के कम से कम छह उदाहरण पाए गए थे। अब आपको मैंने दिखा ही दिया इनका स्ट्रक्चर। अब आप लोग खुद ही क्लियर कर लीजिए कि जो एएसआई के जो उत्खननकर्ता होते हैं किस तरह से जो चीज नहीं भी लिंगम होती है उसको लिंग दिखाने की कोशिश करते हैं। अगर नहीं भी है तो भी उसको दिखाएंगे। क्यों ये दिखाना चाहते हैं, उसको लिंग क्यों दिखाना चाहते हैं, इसके पीछे बहुत बड़ा गहरा एक षड्यंत्र है। और ये यहाँ पे क्या साबित, ये लोग पुरातत्वविद साबित करना चाहते हैं कि हम ऐसा दिखा दें कि पूरा जो लिंगम जगह था, लिंग लिंग वहां हुआ करता था। हम जो ऋग्वेद उसके बाद से विदेश से आए हैं तो हम लोग लिंग का विरोध करते थे, इसीलिए हम जो है ना वैदिक काल था इसीलिए हमारा। दरअसल यहाँ पे ये षड्यंत्र चल रहा है दोस्त, इस चीज समझिए। इसीलिए ये जो ब्राह्मण विष्ट हैं ये क्या लिखते हैं, उत्खनन से निर्वलंब खड़े हुए लिंगाकार स्तंभों के कम से कम छह उदाहरण पाए गए थे। ये निर्वलंब स्तंभ लंबे हैं और उनका ऊपरी हिस्सा लिंग से मिलता जुलता है। देख लिया आपने, लिंग है नहीं, लिंग से मिलता जुलता है। इसीलिए भैया आप मान लो कि ये लिंग है और इस तरह से हम दिखा देंगे कि भैया इंडस वैली सिविलाइजेशन में लिंग हुआ करता। देखा आपने दोस्तों, इस तरह से होती है इतिहास की कलाकारी। जो आप स्थापित करना चाहते हैं, आपके मन में जो पूर्वाग्रह है वो चीज वहां पे स्थापित कर दो। इस तरह से हमारे पुरातत्वविद बर्बाद करते हैं इतिहास को। ये देखें, लिंग से मिलता जुलता है या वे लैंगिक प्रकृति के हैं। अब बताइए, खंभा जो है लैंगिक प्रकृति का होता है। फ्रांस में एक स्ट्रक्चर है स्टोन स्ट्रक्चर, ग्रीस में कई सारे खड़े खड़े स्टोन स्ट्रक्चर मिले हैं, पूरी दुनिया में कई सारे स्टोन स्ट्रक्चर मिले हैं जो खड़े खड़े हैं और ऊपर थोड़ा सा नुकीला है, ये सबका लैंगिक प्रकृति है। आप बताएं दोस्तों, आपने तो देखा होगा ना, दिन रात सोशल मीडिया में देखा होगा, हर जगह देखा होगा, क्या वहां के पुरातत्वविदों ने ये बात लिखी है कि ये सारे के सारे जो स्ट्रक्चर उनके यहाँ देखने को मिलते हैं ये सब लैंगिक प्रकृति के हैं या लिंगनुमा आकार से मिलते जुलते हैं? लेकिन हमारे देश के जो पुरातत्वविद हैं ये इस तरह से लिखते हैं दोस्त, इनको दिखाना है कि कैसे वहां पे हम लिंग स्थापित कर दें। और देखें, और यही वजह है कि वे इरादतन क्षतिग्रस्त या तोड़ी गई हालत में पाए गए हैं। अरे भाई साहब, पूरा स्ट्रक्चर टूट गया, लिंग तो आपका ही बचा हुआ है, ये तो लिंग बचा हुआ है, जिसको तोड़ना था उसी को नहीं तोड़ा, ऊपर का सारा स्ट्रक्चर तोड़ दिया। कैसी बात करते हैं भाई साहब आप लोग, कैसी पुरातत्वविद हमारे भारत के देश के हैं। और देखें, इरादतन हालत में है, धौलवीरा की बैठे हुए पुरुष की मूर्ति के बारे में रिपोर्ट करती है। अब वहां पे क्या है ना कि धौलवीरा में जो पुरुष मिला है, ये ये यहाँ पे बोले हैं ना कि इरादतन क्षतिग्रस्त या तोड़ी गई है। भैया इरादतन क्षतिग्रस्त या तोड़ी इनको नहीं गई जिसको आप पिलर बता रहे हो लिंगनुमा, वो जो तोड़ी गई है ना, वो मूर्ति जो थी ना, उसका किसी का सर काटा गया है या किसी का नीचे का पैर काटा गया है, ये किया गया है। मूर्तियों को तोड़ा गया है, उनमें जहां लिंग दिख रहा था, जहां नंगे थे, उन चीजों पर रगड़ रगड़ के मिटाने की कोशिश की गई है। ये काम इन लोगों ने किया है इधर, पहले नहीं हुआ होगा, इधर ही किया है इन लोगों ने, मुझे तो ऐसा लगता। आप लोग देख लीजिए कब आ, क्या सच्चाई है। तो मैं चित्र दिखाता हूं जिसमें ये बता रहे हैं कि एक दीवार हिस्से में उल्टी पाई गई थी और परवर्ती हड़प्पाई ने खड़ी की थी। यह छिद्र युक्त चूनेदार बलुआ पत्थर से निर्मित है। मैं चित्र दिखाता हूं, थोड़ा सा गौर कीजिएगा दोस्तों। ये देखिए, ये चित्र मिला है, ये इंसान है, इसका गर्दन काट दिया गया है, हाथ जो है उसका उसके घुटने पर है। थोड़ा सा और क्लियर करके सामने से दिखाता हूँ। ये देखिए, ऊपर वाला देखिए ये चित्र, ऊपर वाला जिसका सर है, कपड़ा जो है, जो आजीवक बुद्धिस्ट, जो आजीवक तो खैर नंगे रहते थे, ये जो चीवर टाइप का जो पहनते हैं ना, ये राइट साइड में यहाँ कंधे पे, उस तरह का ये आकृति मिला है। दूसरा वाला का हाथ देखिए, दूसरा वाला का हाथ देखिए उसका कहाँ पे है, और एक हाथ जो है, दोनों हाथ का साइज देखिए, जो स्पर्श मुद्रा होती है जो Buddha मार्ग में, वो देखिए। दो नंबर चित्र देखिए और नीचे से जो है उसके नीचे वाला देखिए। तो इन दोनों को मिलाकर इस तरह से ओवरऑल ये दिखाया गया है कि जो Buddha मार्ग में जो चीजें आई हैं वो उस तरह की चीजें ऑलरेडी पहले से भी प्रैक्टिस में थी। इंडस वैली सिविलाइजेशन, ये चीजें भी देखी गई हैं। इस चीज पर थोड़ा गौर कीजिएगा दोस्तों कि Buddha मार्ग में जो चीवर पहनने की बात है या जो स्पर्श मुद्रा है या मुद्रा वाली जो बातें हैं, ये चीजें ऑलरेडी कहीं ना कहीं जो है, यानी कि ये श्रमण परंपरा, तभी कहा जाता है कि श्रमण परंपरा सिंधु घाटी सभ्यता से चली आ रही थी। अब Buddha ने धम्म चक पवितन कहा, उन्हीं सब से कुछ कुछ सीखा और धम्म चक पवतन किया, उसमें परिवर्तन किया, ये कहा गया है। ये समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो ये चीजें हैं यहाँ। चले अब क्या होता है कि ये चीजें मिली हैं, तो देखें इसमें इसमें इसको ये बोला गया है कि इसको इरादतन तोड़फोड़ किया गया है। खैर हम इस पे अब ज्यादा नहीं जाएंगे, हमारा जो मेन मुद्दा लिंगम वाला है उस पे आते हैं। अब देखें, आपने जैसा कि देख लिया कि सिंधु घाटी सभ्यता में जिसमें इन लोगों ने लिंग दिखाने की कोशिश की थी उसमें कोई मानवीय आकृति नहीं थी। मानवीय आकृति कब आती है? जब भारत में कुषाण वगैरह आते हैं और जब वो बनाना शुरू करते हैं, चित्र बनाना, मूर्तियां बनाना, Buddha की मूर्तियां बनाना शुरू करते हैं। और उससे पहले भी मूर्तियां बनती थी, भरूच स्तूप वगैरह में मिला है इस तरह के एविडेंस, लेकिन जब ये बनाना शुरू करते हैं तो देखें ये कई तरह की मूर्तियां हैं। अब कोई इसको कह दे कि ये भी लिंगम है, कौन कहेगा ये लिंगम? बताइए ना आप, इसको लिंगम कौन कहेगा? वही कहेगा ना जिसने जिसने Buddha को लिंग बनाकर पूजा करना शुरू किया होगा। अब मैं एक बैकग्राउंड आपको बताता हूं दोस्तों, अब वहां से आपको अनुमान लग जाएगा कब से इन लोगों ने इनको लिंग बताना शुरू किया है। इस चित्र ये मिला है गुप्ता वंश से, इसका इन लोगों ने लिखा है कि ये मुखलिंगा है, मुंह दिख रहा है, वन फेस, एक तरफ मुंह दिख रहा है तो ये लिंग, ठीक है ना, ये इन्होंने कह दिया। ये, ए, भूमरा टेम्पल जो है मध्य प्रदेश में, वहां पे पाया गया है। अब इस चीज को आप अगर ध्यान से देखें तो इसके आंख पे ये थर्ड आई दिखाने का प्रयास किए हैं कि ये थर्ड आई भी है, जबकि वज्रयान शाखा जो है उसकी ये मूर्ति है। वज्रयान शाखा में थर्ड आई होता है दोस्तों, बुद्धिज्म की वज्रयान शाखा जो है उसमें थर्ड आई होती है इंसान। तो अब देखें इन लोगों ने इसको कब, अ, लिंग कहना शुरू किया होगा दोस्तों। जब अच्छा, आज की डेट में लिंग की पूजा कौन कर रहा है, पहले ये सोचिए, थोड़ा सा इतिहास के पीछे चलिए, अभी सारा चीज क्लियर हो जाएगा। आज लिंग की पूजा कौन करता, आज शिवलिंग की पूजा कौन करता है? ये तीन जो है पैरेलल में जो हॉरिजॉन्टल आप देखते हैं, जो आकृति, तीन आकृति ऐसे तीन लकीरें माथे पर कौन खींचता है? सीधी सी बात है कि शैव मार्गी जो है उन्होंने लिंग, अ, शुरुआत की थी और उन्होंने Buddha को एज ए शिवलिंग रिप्रेजेंट किया। जिस तरह से वैष्णव मार्ग ने Buddha का ब्राह्मणीकरण करते हुए उनको विष्णु का अवतार बनाया बारहवीं तेरहवीं सदी में, उनसे पहले शैव मार्ग ने Buddha की ये जिस ये जो आकृतियां थी वज्रयान की, इसको इन्होंने शैव परंपरा बना दिया। Buddha एज ए शिवा, तभी उसको प्रच्छन्न बौद्ध कहा। उसने Buddha की जो आकृति थी उसको एज इट इज जो इस तरह की थी उसको लिंग कहना शुरू किया और इसको एज ए, अ, शिवलिंगा की तरह एक्सेप्ट कर लिया। और वैष्णव वालों ने क्या किया, Buddha को सीधे सीधे अपना अवतार बता के अब Buddha की जहां जहां मूर्तियां होती थी उसको ऐसे बना लिया अपना कि ये हमारे Buddha हैं, अवतार हैं, उसको गहना चुनरी उनरी पहना के दिखाना शुरू कर दिया। तो दोनों ने यही काम किया दोस्तों। और तीसरा है शाक्त शक्ति, जिसने तारा देवी जो महिला बोधिसत्व होती हैं, डाकिनी, इन लोगों को कब्जा के इन्होंने अपना वो बना लिया, हिंदुइज्म का एक, अ, शक्ति दुर्गा काली बना लिया। तो तीनों शाखाएं आती हैं नौवीं सदी के बाद, नौवीं, बारहवीं, चौदहवीं, पंद्रहवीं, और इसमें ये लोग जो है Buddha की ही आकृति डिफरेंट जो वज्रयान शाखा थी उसी को कब्जा लिया। और तब से ये इसको लिंग कहना शुरू कर, कोई एक मुखा लिंग, कोई पांच मुखा लिंग, कोई छह मुखा लिंग। उससे पहले ये वज्रयान शाखा के पूरी तरह से बोधिसत्व हैं, उससे पहले ये Buddha हैं, बोधिसत्व हैं। Buddha की आकृति क्लियर होती है, बोधिसत्व के हाथ में त्रिशूल, भाला और इस तरह की चीजें होती हैं, या, अ, थोड़ा सा रिप्रेजेंटेशन अलग होता है उनका। तो उसको इन लोगों ने एज ए ब्रह्मा, विष्णु, शिव ये दिखाना शुरू किया, यहाँ से कहानी चल पड़ी। तो ये देखें, ये आकृति जब बनी थी गुप्ता काल में तब ये बोधिसत्व थी। नौवीं सदी के बाद से ही इन लोगों ने इसको कब्जा किया इस जगह को और उसको लिंग कहना शुरू किया, और फिर तब से ये लिंग ही कहा जा रहा है, ठीक है ना। आप इसको साफ-साफ देख सकते हैं कि शिवलिंग इस तरह से नहीं होता है। नीचे आपको कुछ दिख रहा है यहाँ पे? आपका इनका लिंग पुराण में लिखा है ना साफ साफ कि भैया नीचे जो है वो होना चाहिए शक्ति का, और उस पर फेस की तो बात ही नहीं हुई है फेस की, फिर भी ये शिवलिंग हो गया है। तो ये कब्जा किया गया है दोस्तों, पहचाने साफ साफ। ये कहाँ पे भूमरा मिला था? तो 1919 में मिला था। अंग्रेजों ने खोजा जब इसको तो इस हालत में मिला था दोस्त। ये देख लीजिए, इसी टेंपल में इन लोगों ने इसको बनाया है। इस टेंपल आप ये देखेंगे ना, ये जो गेट है, ये गेट पूरी तरह से आप देख के समझ जाएंगे कि ये वज्रयान शाखा की जो Buddha मार्ग की जो प्रतिमाएं होती हैं, जो आकृति होती हैं कि गेट पे ढेर सारे छोटे-छोटे बनाए रहते हैं आकृतियां, वो आपको देखने को मिलेगा। मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको, ये ये फ्रंट आप देख लीजिए, छोटे-छोटे ये बहुत सारी मूर्तियां आपको यहाँ पे देखने को मिल रही हैं और ये बहुत बुरी हालत में था दोस्त। अब जरा सोचिए कि 1919 साल में इस तरह से टूटे-फूटे हालत में था, अगर ये ब्राह्मणों का या ब्राह्मण धर्म का अगर ये टेम्पल होता तो वो लोग यहाँ पे कोई पुजारी भी होता, फिर यहाँ पे कोई पुजारी भी होता, पुजारी होता तो वो इसकी पूजा भी कर रहा होता। लेकिन वेदों में तो इनका कहा गया है कि भाई लिंग पूजा करना ही नहीं है, तो ये लिंग पूजा कब से करने लगे? अगर इनके वेदों में लिखा है कि लिंग पूजा नहीं है तो कब से करने लगे भाई? अंग्रेजों के आने के बाद 1919 में यह हालत मिली है दोस्तों। तो यहाँ से साफ साफ पता चल पा रहा है दोस्तों कि ये जो है ना 1919 के बाद से ही इन लोगों ने, देखिए यहाँ पे कुछ भी नहीं था, यहाँ ये खाली यहाँ पे मिल रहा है और इसमें जो है इन लोगों ने Buddha का वो डाल के और इसको जो है बना लिया, अपना एक टेम्पल बना लिया है। अब ये देखें, ये एक आकृति मिली है आपको जिसको कहा जाता है कि फर्स्ट सेंचुरी बीसी, ईसा के करीब में या उससे 100 साल पहले का एक चित्र जो गुड़ीमाला गुड़ीमाला लिंगम इसको कहा जाता है आंध्र प्रदेश में। इसको इन लोगों ने बताया है कि दुनिया का सबसे ओल्डेस्ट शिवलिंगम बताया गया है। अब आप बताएं कि ये आपको शिवलिंग दिख रहा है, यहाँ पे देखें एक इंसान है उसका लिंग साफ-साफ दिख रहा है, दूसरा जो है यहाँ पे थोड़ा बूढ़ा दिख रहा है, उसके बीच में भी उसके ऊपर आप देख लीजिए। अब ये शिव इनमें से कोई हो सकते हैं दोस्तों? ये सबसे ओल्डेस्ट माना गया है लिंग का। और आप देखें कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी कोई इंसानी मूर्ति नहीं है जिसको ये शिवलिंग बता रहे हैं। यहाँ पे सीधे सीधे ये लिंग की तरह बना हुआ है दोस्तों। इस पर ये तीन पैरेलल टीका बाद में किया होगा जब इसको कब्जाए होंगे ये लोग तो, कि ये सब हमारा है। तो आप ये देखें कि ये क्या शिव की आकृति आपको दिख रही है? यहाँ लिंग भी साफ साफ दिख रहा है, यहाँ पे नाभि भी दिख रही है, गले में आपको सांप दिख रहा है क्या यहाँ पे, या फिर सर से जटा दिख रही है, गंगा निकलती हुई दिख रही है, आए मृगछाला पहने हुए दिख रहे हैं क्या? शिव ऐसे रहते हैं क्या? नहीं रहते ना। फिर किस आधार पे इसको शिवलिंग बता दिया गया है दोस्त? आप बताएं कि किस आधार पर इसको शिवलिंग बताया गया है। और ये खड़े हैं एक बूढ़े आदमी पर, ये कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट कर रहा है कि कोई बूढ़ा व्यक्ति है, इससे जन्म होता है तो थोड़ा सा ये यंग दिखाया गया है, ठीक है ना। ये एक जीवन का एक स्ट्रक्चर, प्राचीन काल में तो वो होता नहीं था, कंप्यूटर होते नहीं थे, प्रोजेक्टर होते नहीं थे, मेमोरी स्टोर होता नहीं था, तो लोग चित्रात्मक माध्यम से जीवन परिवर्तन या तरह तरह की चीजें बनाते थे, दिखाते थे। यही इन लोगों के लिए पिक्चर हुआ करती थी। उसमें फिल्म भी नहीं था, मनोरंजन के साधन नहीं थे कि कोई आके देख ले जान ले, तो इनको इस तरह से मूर्ति कला से ही देख के ये लोग, इसीलिए आप देखेंगे कि प्राचीन काल की जो मूर्तियां मिलती हैं उसमें महिलाओं का जो होता है या जिनको आजकल देवी भी मानते हैं, इन सब की जो आकृति आप देखेंगे तो बड़े वैसे दिखते हैं जो आजकल की डेट में जिनको आप कह देंगे कि भाई ये तो अश्लील है, इस तरह से कौन बनाता है। लेकिन प्राचीन काल में उस तरह से बनाई जाती थी क्योंकि उस समय फिल्में नहीं होती थी, लोगों का मनोरंजन का कोई साधन नहीं था, तो मूर्तियों को ही चित्रकला बनाते थे, जो आता था देखने जाता था वो, तो इस तरह की चीजें थी। लेकिन यहाँ पे कहीं से भी आपको लग रहा है कि ये शिव का है रिप्रेजेंटेशन या शिवलिंग है, बताएं जरा हमें, कहीं लिखा हुआ मिला है? नहीं मिला है दोस्तों। इसका ब्राह्मणीकरण किया गया है, जानबूझ के इसको जोड़ा गया है। और जैसा वरुण जी ने शुरू में कहा भी था कि भाई साउथ जो इंडिया है वहां से शिवलिंग का वो मिलता है, तो ऑफ कोर्स सबसे पुराना जो है लिंग की आकृति उधर से ही आपको देखने को मिल रही है। अच्छा, इसके बाद से जो है आप और थोड़ा सा देख लीजिए, ये देखें, ये जो मूर्तियां बनी है इसके ठीक बीच में एक पिलर टाइप का गोल है, इसमें एक आकृति बनी है, इसको भी इन लोगों ने लिंग बता दिया है। भैया ये लिंग शिवलिंगम ये नहीं है शिवलिंगम। हर चीज को लिंग शिवलिंगम बताना ये कितनी वो है। आप देखें दोनों तरफ ये वज्रयान शाखा की मूर्ति है, बीच में भी जो बंदा है वो वज्रयान शाखा का है, दो हाथ यहाँ पे साफ साफ आप देख पा रहे होंगे, और सर ये देखिए सर पर ये पूरा वज्रयान शाखा की ये मूर्ति है दोस्तों, वज्रयान शाखा की इसी तरह की मूर्तियां होती। तो ये Buddha मार्ग की मूर्तियां हैं। नीचे भी आप देखें छोटे छोटे ये बहुत सारे आपको देखने को मिल रहे हैं मूर्ति कला, ये पूरा वज्रयान का, इसको भी इन लोगों ने लिंगम और शिवलिंग बता रखा है, जबकि यहाँ पे कोई सती का लिंग जो योनि होनी चाहिए वो नहीं है। और देखें ये मूर्ति देखें, फोर फेस्ड मुख लिंगा इसको बताया गया, टेंथ सेंचुरी का, ये एशियन आर्ट म्यूजियम में रखा हुआ है दोस्तों, देख लीजिए इसको। अब जरा देखिए ये चित्र ध्यान से देखिए, इसके नीचे आप देखिए ये एट स्ट्रक्चर जो बनाया गया है, ये एट स्ट्रक्चर कहाँ पे होता है? ये गुप्त काल में, ये भी वज्रयान शाखा की ये परंपरा है। नीचे से ये कहीं से आपको लिंग दिख रहा है ना, नीचे से ना ऊपर से, इसको भी लिंगम बता दिया गया है, फोर फेस्ड लिंगम बता दिया गया है दोस्तों। आप देख लीजिए ना, लिंगम जो है अगर ईसा से पहली शताब्दी में अगर इस तरह के एक इस तरह के लिंग अगर बनते थे तो भाई आप जो है गुप्ता काल में इस तरह के लिंग बनने लगेंगे। अरे है ही नहीं भाई साहब लिंग, ये लिंग हमेशा आजकल जितने लिंग बनते हैं क्यों नहीं इस तरह के बनते हैं? अगर यही सब लिंगम है तो क्यों नहीं बना लेते हैं? क्योंकि उन्हें सच्चाई पता है दोस्तों कि लिंग जो उनके पुराणों से जो बात आई है वो है, इसको तो जबरदस्ती इन लोगों ने कब्जा कर रखा है ना, उनको पता है अच्छी तरह से। इसीलिए आप देखिए आज के कितने भी जो शिवलिंग बनते हैं उसमें ये फेस नहीं होता है, ये Buddha का फेस थोड़े उसमें बनाएंगे, वो लोग Buddha का थोड़े बनाएंगे, हैं। तो ये देखें, ये ये आकृति आपने देख लिया, ये देख लीजिए, लॉस एंजल्स में रखा हुआ है दोस्तों, ये वन फेस है। अब इसको भी ये इन्होंने लिंग बता रखे थे, ये लॉस एंजल्स वाले उठा कर ले गए हैं अमेरिकन इसको, ये देखें, ये इसको जो है, अ, फा-, फाइव फेस इसको बता रखे हैं। अब देख लीजिए इसको, ये आपको कहीं से दिख रहा है कि ये जो है, अ, शिवलिंग है, ये है? ऊपर देखिए ना सर पे, ये लिंग ऐसे होता है, कान भी है, सारा चीज है। इसको भी इन लोगों ने लिंगा लिंगा बता रखा है। और देखिए ये देखिए फोर हेडेड मेटल कवर मुखालिंगा नेपाल में है ये। और बर्लिन, ये जो म्यूजियम ऑफ एशियन आर्ट जो है ना, ये बर्लिन में है। अब आप सोचेंगे कि हम लोग किस आधार पर कह दे रहे हैं कि ये लिंग नहीं है। तो देखिए जो आर्ट होता है ना, वो अपनी कहीं ना कहीं पहचान छोड़ता है दोस्त, कहीं ना कहीं अपनी पहचान छोड़ता है कि हम लिंग हैं या कौन से परंपरा के हैं। दोस्तों इसका हाथ आप देखिए, हैंड जो है इस मूर्ति में आप साफ-साफ देख लीजिए, ये जो बीच में हैंड है, ये इनकी हाथ की जो अंगूठा है, जो इंडेक्स फि-, फिंगर है, इन दोनों का मिलान देखिए आप, ये, ये किसके वो मुद्रा होती है बताइए जरा। कान देखिए, कान भी लंबा है, ये किसकी मुद्रा होती है? और ये जो थर्ड आई, थर्ड आई तो वज्रयान शाखा की है, प्रॉपर वज्रयान शाखा की है, जिसमें माना गया है कि आपके जो अंतर मन की जो, अ, वो है आईज है, जिसे आप जो है मेडिटेशन के थ्रू आप कुछ सोचते हैं, कुछ डिफरेंट जो आंखें खोल कर आप नहीं देख सकते वो चीज है आप सोचते हैं, उसको थर्ड आई कहा गया है। डीप सोचना, गहराई में सोचना, उसको थर्ड आई कहा गया है, सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन। तो ये हाथों का सिंबल, ये सारी चीजें कहीं ना कहीं आपको बता देती हैं कि ये लिंग विंग नहीं है दोस्तों, ये Buddha से ही इंस्पायर्ड है और ये वज्रयान शाखा की डिफरेंट मूर्तियां हैं। और देखें इसके बाद से आप ये देख लीजिए, अब ये फाइव हेडेड मुखलिंगा है। अब कुछ लोग कहेंगे कि, अ, देखिए नीचे तो यहाँ पे वो भी आपको मिल रहा है, अ, योनि टाइप का भी मिल रहा है, अब ऊपर फाइव फेस है। अब भले ही Buddha की तरह हो लेकिन नीचे योनि तो मिल रही है, इसको तो मैं पक्का कहूंगा कि भाई ये, ये तो शिवलिंग है, भले ही Buddha का ऊपर हो। तो दोस्तों यहाँ पे भी मैं आप लोगों का ये कंफ्यूजन दूर कर देता हूँ दोस्तों। भाई इन लोगों ने क्या किया है, देखिए Buddha को इन लोगों ने कैसे कैप्चर किया, Buddha का च-, बनाया। नाइन्थ सेंचुरी के बाद से जब इन लोगों ने शिवलिंग बनाने की परंपरा शुरू कर ली, अपनी शिवलिंग कहना शुरू किया, तो Buddha के फेस के नीचे वो बना देते थे, ये लिंग टाइप की आकृति बना देते थे फीमेल जेंटाइल का। तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन शुरू किया इन लोगों ने नाइन्थ सेंचुरी के बाद बनाने का दोस्तों। और यही कारण है कि ये आकृति जो है आपको दुनिया के अन्य कोनों में भी मिलेगी। ऐसा भी आपको मिल जाएगा कि बुद्धिस्ट जो है इसकी भी पूजा कर रहा है, ये नीचे जो लिंग टाइप का आपको दिख रहा है ना, ऐसा भी आर्किटेक्ट होगा, और ऊपर ये फाइव फेस नहीं होगा, एक सिंगल होगा, वो भी आपका जो है एक बुद्धिस्ट उसका संरक्षण कर रहा होगा। आप सोच रहे हो कि क्या ये शिवलिंग है? नहीं दोस्तों, तब भी ये शिवलिंग नहीं है, ये कतई भी शिवलिंग नहीं है दोस्तों, तब भी ये बुद्धिस्ट का है। कैसे है मैं आपको दिखाता हूं, देखिए मैं आपको दिखाता हूं कैसे। अब इसको देखिए, जो वहां पे आपने देखा ना, ये वज्रयान शाखा ने इस तरह से एक्सपेरिमेंट किया था, ये वज्रयान शाखा का था दोस्तों। लिंग पुराण इन्होंने बहुत बाद में लिखा है दोस्तों, यही वज्रयान से ही तो कॉपी करके इनको कब्जा करना था कि नीचे जो है ये योनि इस तरह से होनी चाहिए, तब उन्होंने बाद में लिंग पुराण लिख के ऐसा किया। और ये वज्रयान शाखा उनसे पहले बना चुका था। ऊपर देखें ये सारे Buddha है, देख लीजिए ध्यान से, नीचे ये है। अब ये दूसरा मूर्ति देख लीजिए, ये देख लीजिए, इसमें तो साफ साफ आपको नीचे योनि दिख रही है, और योनि के ऊपर कौन बैठा हुआ है देख लीजिए, ध्यान से देख लीजिए गौर से। ये, ये Vajrayana tradition, Swayambhunath temple in Nepal, Nepal में है ये स्वयंभूनाथ टेम्पल, देख लीजिए ना ध्यान से, नीचे योनि बनी है कि नहीं बनी है। तो दोस्तों ये पूरा का पूरा जो है जिसको ये शिवलिंगम लिंगम कर रहे हैं, ये पूरा वज्रयान शाखा है। आपने देखा कि कैसे कैसे जैसे जैसे समय बदलते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, वैसे वैसे वज्रयान शाखा बढ़ती गई और नीचे वो ये जो योनि टाइप की है वो भी बनाने लगी थी, ठीक है ना। पहले नहीं था शुरू में, बाद में वज्रयान ने बनाना शुरू किया, लेकिन उसके ऊपर Buddha थे। आज की डेट में इन्होंने क्या किया कि नीचे तो योनि बना रहे हैं, और इसको इन लोगों ने काल्पनिक सती से बता दिया और Buddha को इन्होंने शिव कहना शुरू कर दिया, और फिर ऊपर जो है सब चीज हटा के लिंग ही बना दिया उन लोगों ने, ये कर दिया दोस्तों। और जब उन्होंने सब चीज हटा के लिंग भी बनाया ना, तो भी इसके संरक्षक बुद्धिस्ट ही थे दोस्तों। आपने सुना होगा वियतनाम में ये लोग कहेंगे शिवलिंग मिल गया, शिवलिंग। अरे भाई वो शिवलिंग तुम कह रहे हो शिवलिंग, वो बुद्धिस्टों का ही है। इवन ये वज्रयान शाखा ने ये चीजें बनाई थी। मैं दिखाता हूं आप लोगों को कुछ चीजें और दिखाता हूं, ये आपने देख लिया होगा, क्लियर हो गया होगा। इसको थोड़ा सा जूम कर दिया है मैंने कि अगर किसी को डाउट हो कि ये Buddha ही है कि नहीं है, तो राइट साइड में जूम किया है, आप सर देख लीजिए, सर की आकृति आप देख लीजिए, ये सर की आकृति देख लीजिए, और हाथों का भी देख लीजिए, शेप देख लीजिए। ये इसको भी ये, अ, देखिए ऊपर से ये लोग सिंदूर और टीका टुकली लगा लगा के पूजा पाठ किए पड़े हुए हैं। ये प्रॉपर जो है आप देख पा रहे होंगे कि नीचे जो है, अ, योनि टाइप का बना है, ऊपर यहाँ, अ, Buddha बैठे हुए हैं, फोर फेस चारों तरफ से ये बैठे हुए हैं। इसको ये सब लिंग लिंग कहते रहते हैं। अब कुछ विदेशों का भी दिखा देता हूं आपको। आप लोगों कंबोडिया तो गए होंगे, नहीं गए होंगे तो कोई बात नहीं है, देख लीजिए हिस्ट्री ऑफ फ्री खान, ये मिला था ये टेम्पल, जिसको ये क्या बताते हैं आप लोगों से, भारत में ऐसे ऐसे कई सारे गपोड़ी चैनल चल रहे हैं जो आजकल प्रचार कर रहे हैं कि कंबोडिया जो है वो हिंदुओं ने बनाया था, बाद में बुद्धिस्टों ने कब्जा कर लिया तो चार दीवारें लगा दी, तो ये कर दिया वो कर दिया। अरे भाई वो शुरू से ही वज्रयानियों का है, वो शुरू से ही वो वज्रयानियों का है। वज्रयान थेरवाद, थेरवाद जो है या जो महायान है, महायान की ये वो शाखा थी, इनमें भी आपस में कंट्राडिक्शन चलता था।
जो, जो राजा लड़ाई वगैरह करते थे, जो थेरिज्म है या फिर जो महायान की शाखा है, इसके बौद्ध भिक्षु जो हैं ये सेल्फ डिफेंस पर जोर देते थे। लेकिन बहुत से ऐसे राजा थे जो क्या करते थे, जो वज्रयान की जो बोधिसत्व हैं, जिनके हाथ में त्रिशूल, भाला, फरसा सब चीज रहता है, उसको अपना आइडियल मानते थे। इसलिए मानते थे क्योंकि वो विदेशों में कंकर करने जाते थे, वो विदेशों में दूसरों को जीतने जाते थे और वो मानते थे कि हाँ हथियार होना चाहिए, हथियार ये चीज होनी चाहिए। तो उन लोग जब बनाते थे वहां पे मूर्तियां बनाते थे, जाएंगे कहीं पे भी कंकर करेंगे या जब बनाएंगे बुद्धिस्ट का महाविहार बनाते थे तो वहां पे वो बनाते थे अपने लोकेश्वर, यानी जिसको हम लोग अवलोकितेश्वर कहते हैं। थाईलैंड में उसको लोकेश्वर कहा जाता है, आप कंबोडिया में उसको लोकेश्वर कहा जाता है, आ, जो म्यांमार है वहां पे नाथ कहा जाता है, नाथवर ऐसे कहा जाता है। तो आप देखिए कि वहां पे लोकेश्वर की वो बनाते थे। उस लोकेश्वर को इन लोग क्या कहने लगे कि वो विष्णु है, विष्णु है। ये इतने बड़े धूर्त लोग होते हैं दोस्तों कि वज्रयान शाखा का जो लोकेश्वर है उसको ये विष्णु कहना शुरू कर दिए। हमारे देश की जो बहुसंख्यक संख्या है, बहुसंख्यक जो लोग है, आबादी है, उनको पता ही नहीं है कि ये उन्होंने शुरू से ही सुना है विष्णु विष्णु, तो वो बेचारे कभी इतिहास के पीछे झांक ही नहीं पाते हैं कि अरे ये विष्णु नहीं है, ये लोकेश्वर है जो वज्रयान शाखा के राजाओं द्वारा बनाया गया है। बाद में थेरवाद, चूंकि वहां के लोग जो हैं थेर थेरवाद वहां पे प्रचलन में था, तो उन्होंने कहा कि यार तुम इतने हिंसा उंसा नहीं चलेगा, या जब Buddha मार्ग फैलाना है तो थोड़ा सा थेरविज्म वो करो, ये हिंसा वाली। तो उन्होंने क्या किया कि उसको वो बना लिया, Buddha की लगा दी, बाद में Buddha की लगा ली और जो है वो शांति का वो दिखाने लगे, क्योंकि वहां पे जो स्टोन्स वगैरह मिले, वहां पे कई सारे इंस्क्रिप्शन मिले, वहां पे वो साफ साफ दिखाता है कि वज्रयानी जो जयराम क्या नाम था उसका नरेश, वो वज्रयान शाखा का था, उसने लोकेश्वर का बनाया था, साफ साफ लिखा हुआ है वहां पे। उसको इन लोगों ने प्रचार फैला दिया कि नहीं हिंदू ने बनाया था, बाद में बुद्धिस्टों ने। अरे वो लड़ाई वज्रयान और थेर थेरिज्म की थी, ठीक है ना, कि पब्लिक में कैसे हम इन्फ्लुएंस्ड हो। इतिहास आप पूरा खोद के देख लीजिए दोस्तों, अगर आप नहीं सही से पढ़ते हैं, जैसे एक वहाँ पे पूछ भी रहे थे एक बंदा कि सर आप क्यों कहते हैं कि हिस्ट्री बिटवीन द लाइन पढ़नी चाहिए, इसीलिए पढ़नी चाहिए बिटवीन द लाइन, क्योंकि आप वज्रयान को जानते नहीं हैं। इतिहास में सभी ने वज्रयान को हिंदू दिखाने की कोशिश की है दोस्तों, और वज्रयान का जो लोकेश्वर है, वज्रान वज्रयान का जो अवलोकितेश्वर है, उसको बार बार इन लोगों ने दिखाने की कोशिश की है कि वही विष्णु है, वही शिव है। उसी को मैंने आपको दिखाया भी कि उसी को इन लोगों ने कैसे शिवलिंग बना लिया। उसी वज्रयान को आपको देखो कैसे कंबोडिया को ये विष्णु कहने लगते हैं। अब प्रॉपर वो क्या है, वो प्रॉपर वज्रयान बुद्धिस्ट का है। अब देखें यहाँ पे ये फ्री खान के आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये क्या लिखता है यहाँ पे, twelfth century Bayon architecture style originally built as Buddhist monastery. साफ साफ यहाँ पे लिखा है कि ओरिजिनली पहली बार जब ये बिल्ट हुआ था तो ये बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री के रूप में हुआ था।
और लिख रहा है it was, it also was the residence of king Jayavarman seventh while the royal city of Angkor Thom was being built. Prach Khan is dedicated to the father of Jayavarman seventh and is architecturally similar to the Phnom temple which was dedicated to his mother. तो यहाँ पे आप साफ-साफ देख सकते हैं कि ओरिजिनली बताया जा रहा है कि ये बुद्धिस्ट ही मोनेस्ट्री थी। अब यहाँ पे जो इंस्क्रिप्शन मिला है वहाँ पे साफ-साफ ये लिखा हुआ है, according to the inscription 1500 tons of bronze was used to cover the interior walls of Pre Khan temple. ठीक है ना, ये लिखा गया है कि 1500 टन इस्तेमाल किए गए थे ब्रॉन्ज का कवर करने के लिए, फ्री खान टेम्पल कॉम्प्लेक्स को कवर करने के लिए, जिसको इन लोगों ने पता है क्या दिखा दिया है, जो जिसको ये प्रचार करता है, गपोड़ा प्रचार करता है कि ये जो स्टोन यहाँ पे कवर किए गए हैं ना, ये इसलिए कवर किए गए हैं क्योंकि भीतर जो है वो थे विष्णु का मंदिर था, उसको छुपाने के लिए और बाद में इन लोगों ने बाहर वो खड़ा कर लिया, Buddha का खड़ा कर लिया, भीतर विष्णु है, विष्णु है। वो इतना बड़ा बेवकूफ़ है। सच्चाई दोस्तों ये है कि वो शुरू में ही लोकेश्वर, ये देखें ये क्या लिख रहे हैं यहाँ पे, cover interior walls of Prach Khan temple complex, the Buddhist deity Lokeshwara was replaced by a stupa. ये समझिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है दोस्तों। अब Buddhist deity, Buddhist deity Lokeshwara जिसको हम अवलोकितेश्वर कहते हैं ना, उसको रिप्लेस किया गया किस चीज से, तो स्तूपा से। और मैंने क्या कहा कि लोकेश्वरा कौन बनाता था, वज्रयानी परंपरा के लोग, और स्तूप कौन बनाता है, थेरवादी। तो ये जो लड़ाई है दोस्तों, ये बुद्धिस्ट और इनकी है, वज्रयान शाखा की है। ये समझिएगा इस दोस्तों, जहां पे भी एंशियंट में भी अगर किसी को कोई क्लेम कर रहा है कि पहले हिंदू था, अरे भाई हिंदू तब भी नहीं था वो, वो लोकेश्वर था। लोकेश्वर का हाथ कौन होता है, उसके हाथ में फरसा होते हैं, त्रिशूल होते हैं, उसके तरह तरह की चीजें होती हैं। अवलोकितेश्वर Buddha, भारत में अवलोकितेश्वर Buddha कहा जाता है, विदेशों में लोकेश्वर Buddha कहा जाता है। लिखा भी हुआ है ना ये, the Buddhist deity Lokeshwara was replaced by stupa, replaced किया गया स्तूप से, ठीक है ना, in a central sanctuary to represent Buddhism in all its form. तो उसके सेंटर में ये चीज रिप्रेजेंट किया गया है। और ये देखें, ये बीच में ये चीजें हैं और ये चारों तरफ से ये घिरा हुआ है। अब कोई भीतर घुसेगा उसमें तब तो जाके पता चलेगा ना कि भैया भीतर जो है स्तूप है, भीतर स्तूप की, अ, अ, स्थापित किया गया है किसके जगह पर, लोकेश्वर की जगह पे। यानी कि वज्रयान शाखा, क्योंकि वो ये मानते थे बुद्धिस्ट जो है ना, जो, अ, बुद्धिस्ट प्रॉपर जो बुद्धिस्ट थे वो ये मानते थे कि Buddha ही सेंटर में रहने चाहिए। लोकेश्वर ठीक है, लोकेश्वर हैं, लोकेश्वर के हाथ में ये सारी चीजें होती हैं, हिंसा को भी वो एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन हम लोग कंबोडिया में ये मैसेज नहीं देंगे कि हमारा जो हिंसा ही है वो पूरा वहां पे जब लड़ाई हुई थी तो पूरा वहां का तालाब जो है खून से पट गया था वहां पे।
वहाँ का हिस्ट्री जब आप पढ़ेंगे, जब इसने वहाँ पे शासन किया था, जब जयवर्मन वहाँ पे पहुँचा था तो ला से खून पट गई थी, तो उसने स्थापित किया था। फिर इनको समझ में आया कि यार हमारी जो Buddha की शिक्षा है वो तो सेंट्रली हमें अच्छा मैसेज देना चाहिए, तो उन्होंने फिर लोकेश्वर जो था ना उसको हटा के स्तूप डाला था वहाँ पे। ये सारी बातें हैं, लेकिन ये क्या करते हैं वहाँ पे क्या दिखाएँगे लोकेश्वर को, अरे ये हिंदू है, हिंदू है, हिंदू करके, और इस तरह से पूरा ब्राह्मणीकरण कर देते हैं। और आपके यहाँ बताने वाला कोई है नहीं, मतलब हमारे यहाँ कोई बताने वाला सच्चाई है नहीं। हम इंस्क्रिप्शन भी खोल के नहीं पढ़ते हैं, हम उसकी सही व्याख्या भी नहीं देखते हैं। अब वो घूम घूम के हर जगह प्रचार फैला देता है, तो इसलिए जो है सही बातें नहीं पहुँच पाती। अब ये देखें यहाँ पे, ये वियतनाम में मिला है दोस्तों। अब कोई इसको देख के बोल देगा कि ये तो शिवलिंगा है। भाई शिवलिंगा ये नहीं है, ये वियतनाम, वियतनाम एक बुद्धिस्ट कंट्री है, बुद्धिस्ट है। और जैसा कि मैंने बताया कि नीचे जो है लिंग ये बनाने की परंपरा वज्रयान वाले शुरू कर चुके थे। और ये देखिए नीचे ये लिंग नहीं है दोस्तों, ये एट फेसेस है। नीचे देखिए ना, नीचे ये एट फेसेस, और ये बुद्धिस्ट की वज्रयान शाखा की है। शिवलिंग होता तो सीधा सीधा ऐसे होता, सीधा जो शिवलिंग होता है वो होता, ये लिंग है। लिंग बने हुए स्ट्रक्चर बहुत सारे, आप थाईलैंड में जाएँगे तो एक ऐसा जगह बनाया गया है जहाँ पे लिंग ही लिंग है, पूरे डिफरेंट डिफरेंट तरह के प्रॉपर लिंग दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए ये प्रॉपर लिंग ऐसे दिखाने का प्रयास किया गया है इस मूर्ति में, मतलब इस स्ट्रक्चर में, और नीचे एट वो बनाया गया है। इसको इन लोगों ने प्रचारित कर दिया कि ये जो है ना ये शिवलिंगा मिला हुआ है, क्योंकि भारत के लोग अभी तक इस स्ट्रक्चर को जान ही नहीं पाए थे कि इस तरह के स्ट्रक्चर जो है वज्रयान शाखा ने बनानी शुरू कर दी थी, और वज्रयानियों का ये सारा चीज देन है, जिसको बना बनाया ये जो है बैठ के इसको शिवलिंग बना के वो कैप्चर कर लिए। वो वियतनाम में आज भी आप जाएँगे तो सारे बुद्धिस्ट ही देश मिलेगा, वहाँ पे बुद्धिस्ट मिलेंगे। कंबोडिया में जाएँगे आज भी बुद्धिस्ट ही मिलेंगे। तो भैया जो देश बुद्धिस्ट है वहाँ तुम्हारा शिवलिंग कहाँ से काम कर रहा है, वहाँ पे तुम्हारा हिंदू कब पहुँच गया है? तो ये जो है ना, ये आपको थोड़ा सा इन लोगों का जो नरेशन ये लोग जो डेवलप किए हैं उसको समझना पड़ेगा। अच्छा, हिंदू हृदय सम्राट विवेकानंद का आपने नाम सुना होगा, सुना होगा ना? जब गए थे सारनाथ, उन्होंने इस स्ट्रक्चर को देखा, सारनाथ में बुद्धिस्टों का ये स्तूप देखा इतना बड़ा, तो पता है उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा, देख लीजिए, पढ़ लीजिए क्या कहा उन्होंने। A Buddhist, Buddhist stupa may have influenced the later iconography of the Hindu Shivlinga according to Swami Vivekananda. Vivekananda ने कहा कि ये जो, जो बुद्धिस्टों का जो स्तूप है, इसको देख के ही जो बाद में जो तथाकथित हिंदू लोग हैं इनको स्तूप बनाने की, अरे नहीं, इस लिंग बनाने की, शिवलिंग बनाने की प्रेरणा मिली होगी। ये कहा था विवेकानंद ने। अब विवेकानंद को भी आर्कियोलॉजी ज़्यादा पता नहीं थी, अगर इनको आर्कियोलॉजी पता होती अच्छे से तो ये उस समय कहते कि यार जो है हिंदू नहीं वज्रयानियों ने पहले बना लिया था।
इनने तो बस कब्जा किया है ना। ये स्ट्रक्चर जो है इन लोगों ने पहले बना लिया था और वो कोई वो नहीं बनाते थे, मेल फीमेल पूजा करने के लिए नहीं बनाते थे। अगर पूजा पाठ करने के लिए बनाते होते तो जो वियतनाम में मिल रहा है वो नीचे जमीन से खोदने से नहीं मिलता दोस्त, ठीक है ना, जमीन खोदने से नहीं मिलता वो, और वहां पे मिल जाता उसकी पूजा पाठ हो रही होती। बुद्धिज्म जो है आज भी लिंग की पूजा कर रहा होता, नहीं करता है वो, क्योंकि वज्रयान शाखा जो है ये एक्सपेरिमेंटेड ये तरह तरह की चीजें बनाती थी, ठीक है ना। उसका ये उद्देश्य नहीं था कि उसको पकड़ के लोगों से पूजा करवा जाए, पूजा कोई और करवा रहा है दोस्त। आप देखिए कि आप जब फिल्में बनाते हैं तो फिल्में तरह तरह की बनती हैं, उनका उद्देश्य क्या होता है? फिल्म ही तो इंडस्ट्री है ना, बना रही है। अब उसका कोई इलीगल धंधा करना शुरू कर दे, इलीगल चीजें वो करना शुरू कर दे, तो वो जो कर रहा है उसकी गलती है ना। साइंस ने आपको एटम बम बना दिया, साइंस ने आपको तरह तरह की सुविधा दी, अब जो उसका गलत इस्तेमाल करेगा वो बुरा हुआ ना। साइंस कैसे गलत हो जाएगा जिसने ये चीजें बनाई? तो हमें ये चीज समझना होगा, इस नरेशन को समझना होगा। अब कोई जो है इस स्ट्रक्चर को देख के या कह दे कि भैया ये भी शिवलिंग है, ये पता है कितना हाइट है, मैं जब गया था बचपन में तब मैंने देखा था ये इतना बहुत ऊंचा है ये। अब इसको दूर से देखने पर इसको भी कोई शिवलिंग बता दे, ये भी शिवलिंग है, ये तो बहुत पुराना है, बुद्धिस्ट का है। तो अब अब थोड़ा सा कुछ और चीजें मैं दिखा देता हूँ, एक अब लोगों को लिखित रूप से दिखा देता हूँ। अब इसको ये ध्यान से देख लीजिए दोस्त, इसको अगर किसी टेम्पल में रख दिया जाए तो ये लोग पूजा पाठ करना शुरू कर देंगे, बताएंगे कि भैया ये जो है ना शिवलिंग ही है। और अभी जो यहाँ पे जो ज्ञानवापी में आपने देखा होगा स्ट्रक्चर कि इसी तरह का कुछ था, लेकिन बहुत ज़्यादा गैप था, बीच में बहुत ज़्यादा गैप था, और फिर छोटा सा था, उस पर कटा हुआ सा लग रहा था, ऐसा आपने देखा होगा। तो यहाँ पे ये जो आप देख पा रहे हैं इसको भी ये लोग क्या कह देंगे, ये शिवलिंग है। लेकिन दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं बुद्धिस्ट परंपरा बहुत रिच परंपरा है। इस पर लिखित रूप से जो है ना, इस पे लिखा हुआ सबूत मिला कि ये जो है ना Buddha स्तूप है दोस्त। ये यहाँ पे नीचे ये जो आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये Buddha की चौकी है, Buddha स्तूप की चौकी है। आइए मथुरा संग्रहालय में रखा हुआ है दोस्तों। अगर नहीं लिखा हुआ होता ना इस पे, यहाँ पे ये धम्मा लिपि में लिखा हुआ है, पाली भाषा में लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ रहता, इसको भी ये लोग क्या कह दिए होते, ये भी शिवलिंग है, ये साफ साफ कह देते कि ये शिवलिंग है। लेकिन इस पर लिखा हुआ मिल गया दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे, यह शिवलिंग मथुरा के पास में गौणकरेश्वर टीला की खुदाई से प्राप्त हुई है। देखिए ये शिवलिंग <laughs> और पुरातत्व ज्ञाता द्वारा इसके निर्माण का वर्ष चौथी सदी बताया गया है। देख लीजिए, यह आज भी मथुरा के संग्रहालय में रखा गया, आप जाके देख लीजिए, रखा हुआ है, जिस पर साफ शब्दों में लिखा है Buddha स्तूप की चौकी। देखा आपने क्या लिखा है उस पर?
Buddha स्तूप की चौकी लिखा हुआ है दोस्तों। और इसको जो है कोई देख के क्या कह देगा, ये भी शिवलिंग है। जब उतने सारे स्ट्रक्चर को ये लोग शिवलिंग बता दिए, इसको भी, यानी कि फोर्थ सेंचुरी में जब गुप्ता एरा था तब इस तरह की जो आकृति बनती थी दोस्तों, वो Buddha स्तूप की चौकी बनती थी, कोई लिंग विंग इस तरह का नहीं बनता था दोस्तों। समझ जाइए ये बात को, लिखित प्रमाण है ये। और आप लोग इसको किताब पढ़ लीजिएगा, उनमें उन्होंने दिखाया है सब प्रमाण और भी डिटेल से दिखाया है। वैदिक युग का घालमेल में भी आप पढ़ सकते हैं। ये देख लीजिए केदारनाथ टेम्पल का गर्भगृह में, ये देख लीजिए यहाँ पे इंसान की मूर्ति यहाँ पे बनी हुई दिख रही है, इसको ये लिंग बताते हैं। केदारनाथ टेम्पल के गर्भगृह में बताएँगे, जो स्टेचू है उसको बोलेंगे क्या कि भैया वो तो शिवलिंग है, वो शिवलिंग नहीं है। देख लीजिए ये फेस आपको साफ-साफ Buddha जैसी आकृति दिख रही है। क्यों नहीं घुसने देते गर्भगृह में? किसी भी टेम्पल के गर्भगृह में क्यों नहीं घुसने देते हैं? देंगे घुसने तब तो पता चलेगा ना। और देखें ये पशुपतिनाथ काठमांडू वज्रयान शाखा की ये भी है, ये वज्रयान शाखा की है। इसमें, इसमें जो है एट फेसेस Buddha है, इसको भी इन लोगों ने शिवलिंग बताना शुरू कर दिया है। ये पशुपतिनाथ काठमांडू नेपाल में है। ये पशुपतिनाथ का मतलब होता है वज्रयान परंपरा में इसका मतलब होता है कि पशु जैसी जितनी भी आवृत्ति है, जितनी भी लोग जो सोचते हैं पशुओं जैसा, उस पर विजय प्राप्त करना। और ये देखिए पशुपतिनाथ मंदसौर मध्य प्रदेश में आठ मुंह वाले ये Buddha, ये भी ध्यान से देख लीजिए, ये भी मध्य प्रदेश मंदसौर में है और ये Buddha है आठ फेसेस है। ये क्यों यहाँ पे ये देखे हर जगह मुंह पर ये झलरी वलरी लगा कर कैसे वो कर दिए, टिक कर दिए हैं। इस तरह की आकृति जहां जहां मिलती है, ये सब जैसा मैंने आपको दिखा दिया कि गुप्त काल में लिखित मिला है कि ये Buddha स्तूप की चौकी है। अब बाकी सब पे तो चेहरा आपको साफ-साफ यहाँ पे मिल रहा है, फिर भी इसको लिंग बना के कब्जा किए हुए हैं। ये देख लीजिए, ये लीलौटी नाथ, ये देख लीजिए Buddha का यहाँ साफ-साफ बना हुआ है चित्र, फिर भी इसको जो है ये लोग लीलौटी नाथ ये उत्तर प्रदेश में दिखा रखे हैं। ये देखिए, ये छोटे-छोटे आप इस पे देख रहे हैं ना, इस पे इतने सारे Buddha बने हुए हैं, मतलब इसमें हजारों Buddha बने हुए हैं। इसको जूम करके आप जाके देखेंगे ना, इसका भीतर अगर चले गए आप देखिएगा जूम करके, इस पे हजारों Buddha मिल जाएंगे। इतने सारे छोटे-छोटे Buddha यहाँ पे बने हुए, सैकड़ों Buddha बने हुए हैं। और इसको जो है इन लोगों ने ये बाद में, ये देखिए ये नीचे का जो आप देख रहे हैं ये, ये बाद में बना के, अ, योनि टाइप का बाद में बना के इसको कब्जा कर लिया है। ये शिवलिंग है दोस्तों। और देखिए महामंडलेश्वर भभुआ में बिहार पे देख लीजिए, ये देखिए साफ साफ आपको दिख पा रहा होगा फोर फेसेस। और इसको भी इन लोगों ने नीचे से एक डंडा लगा के ये बाद में ये बनाया है, ये आर्किटेक्चर नीचे का योनि टाइप का नीचे बाद में बनाया है, और घेर दिया है कि कोई नजदीक से जाके नहीं देखेगा, इसकी पूजा किए पड़े हैं।
भभुआ में ये दिखा रहे हैं कि ये लिंग है, देख लीजिए, ये देख लीजिए, साफ साफ दिख रहा है। वज्रयान शाखा के नीचे इसमें योनि भी नहीं है, बाद में ये योनि बनाया गया है। ये देख लीजिए इतना चौड़ा चौड़ा करके। और कैलाशपुरी मंदिर राजस्थान में, ये देख लीजिए साफ साफ ये दिख रहा है। इसको इन लोगों ने लिंग, जबकि आपने साफ साफ पढ़ा लिंग पुराण इनका पढ़ लीजिए, कहीं पे भी आएगा ही नहीं कि फेस बना होता है। और ये देख लीजिए, ये गंधेश्वर महा महादेव मंदिर है, इसको भी इन लोगों ने बना रखा है। ये लिंग की तरह है ही नहीं, ये तो है ही नहीं। जहां जहां गोल गोल आकृति, ये तो साफ साफ गोल है, इसके भीतर ये Buddha दिख रहे हैं। और इसको भी इन लोगों ने लिंग, इसके पीछे का बैकग्राउंड देख लीजिए, पीछे सारे Buddha की मूर्तियां हैं, खुदाई हुआ है सब Buddha की मूर्तियां, इसको घेर दिए हैं लिंग दिखाने के लिए कि ये स्पेशल है, इसको कोई नजदीक से जाके कह न दे कि भाई ये बुद्धिस्टों का है, तो इसको पूरा रेलिंग से ऐसे घेर दिए हैं। अब पीछे Buddha की मूर्तियां खाली खाली ऐसे दिख रही है अगल बगल की, देख लीजिए। ये चतुर्भुज स्थान मुजफ्फरपुर में, ये देख लीजिए, देख लीजिए यहाँ पे मूर्ति बनी हुई है टिकुली सिंदूर लगा के, नीचे वो भी नहीं है। और इसको भी इन्होंने दिखा रखा है कि ये भी जो है लिंग है, लिंग है। और देखिए बिहार का वैशाली का चतुर्मुखी लिंग, चतुर्मुखी वैशाली का, ये देख लीजिए, इसको भी इन लोगों ने ठहरा दिया कि ये भी लिंग है। और देखिए ये, ये बैकट, बैकटपुर का महादेव मंदिर, इसमें भी ये देखें, ये पीछे जो है ऐसे सीधे खड़ा था, आगे थोड़ा सा ये लगा के और ये दिखा दिए कि ये भी जो है शिव का है, है ही नहीं शिवलिंग नहीं है दोस्तों। इन लोगों ने बनारस में एक बार दंगा हुआ था अंग्रेजों के समय में, तो सम्राट अशोक का एक स्तंभ था, तो दंगा हुआ उसमें उसको तोड़ दिया उस स्तंभ को, और तोड़ के अब उसका शिवलिंग बना के अब पूजा कर रहे हैं सब, तोड़ दिए सब उसमें, अब तोड़ के अशोक स्तंभ है और उसको कर दिया। अब उसको जो है इस चक्रवर्ती इतिहासकार हैं, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में हैं वहां पे, उन्होंने ये बात मेंशन की कि भैया देखो वो जो है अशोक स्तंभ है उसको यहाँ पे भारत में बनारस में जो है वो पूजा कर रहे हैं सब उसको शिवलिंग बना के। ये ये हुआ है दोस्तों। और भी कई सारे जगह हैं जहाँ पे इन लोगों ने अशोक स्तंभ को उठाकर शिवलिंग बनाकर पूजा कर रहे हैं। जहां जो मन आया उसको उठा के पूजा कर लो। अब बताएं दोस्तों, ये सब देख के आप लोगों को क्या लगता है, आप लोगों को क्या लगा ये सारी चीजें देखकर? अगर कोई शिवलिंग, मेन पॉइंट तो यहाँ पे ये है कि लोग मंदिर टेम्पल में क्यों जाते हैं? ईश्वर के लिए जाते हैं ना दोस्तों। अगर ईश्वर है तो क्या कहीं उसके चार मुंह हो जा रहा है? भाई ईश्वर को किसी ने देखा है क्या? देखा होगा तभी तो ऐसा मुंह बनाया होगा ना। सवाल पूछा है किसी ने आज तक? आप लोगों में से बहुत सारे लोग गए होंगे, आगे भी बहुत सारे लोग जाएंगे टेम्पल में, किसी ने पूछा है कि ये जो लिंग आप दिखा रहे हो और इसमें हम लोग पूजा पाठ कर रहे हैं, आप इस बात की श्योरिटी दोगे कि ईश्वर का मुंह ऐसे ही होता है? पूछिए ना जरा, क्वेश्चन उठाइए। ये आप लोग वज्रयान को और पढ़ें अच्छे से। वज्रयान शाखा जो है वही वज्रयान शाखा को कैप्चर करके आज का हिंदू हिंदू कह रहे हैं। आप लोगों को सनातन धर्म सनातन धर्म जो बताया जा रहा है, हिंदू बताया जा रहा है, असली नाम वज्रयान है, असल नाम वज्रयान है। उससे पहले जाएंगे महायान है, उससे पहले जाएंगे थेरिज्म है। Buddha मार्ग के आप प्रतीक हैं दोस्तों।
आपको क्यों नहीं पता है अलबरूनी से पहले अपना नाम? आप अलबरूनी का दिया हुआ नाम हिंदू हिंदू घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, क्यों? आज जो बंदे जो आते हैं डिबेट के लिए, उनको क्यों नहीं अपना धर्म का नाम पता होता है? इसीलिए नहीं पता होता है क्योंकि वज्रयान को ही हिंदू कहा जाना शुरू कर दिया गया और कोई इस सच्चाई को बताना नहीं चाहता है कि वज्रयान शाखा जो है वो वो ही इनका हिंदू से पहले नाम था और उससे पहले जो है महायान, थेरिज्म या फिर जो Buddha मार्ग है, Buddha धर्म, ये नाम था। ये नहीं बताना चाहते आपको सच्चाई दोस्तों। कितना आसान है, जब हिंदू कह देते हो तो वज्रयान की सारी मूर्तियों को कह दोगे ये तो हमारे देवी देवता है, बहुत आसान हो गया। अब वज्रयानी कह दोगे तो तुरंत ही सारा घालमेल पकड़ में आ जाएगा। ये भी घालमेल पकड़ा जाएगा कि भैया लिंग पूजा आप जो है ऋग्वेद में कह रहे हो कि हमको तो लिंग पूजा ही नहीं करनी है, लिंग पूजा को दूर रखना है, और यहाँ तो सारे लिंग पूजकों में हिंदू हिंदू कहे पड़े हो।